Hello everyone, welcome to Origin. आज के इस वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारे क्लास ट्वेल्थ के इंग्लिश के पोएट्री सेक्शन का फिफ्थ चैप्टर, जिसका नाम है aunt Jennifer's tiger. Okay, so सबसे पहले हम स्टोरी की लाइन टू लाइन समरी देखेंगे, एक एक लाइन हम बहुत ध्यान से समझेंगे, देन कंप्लीटली एक बार इस पोएम को अच्छे से हम देखेंगे एंड एट लास्ट इसके कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे एंड then हमारे ये चैप्टर बहुत अच्छे तरीके से प्रिपेयर हो जाएगा। तो अब हम इस पोएम की समरी स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले इसके पोएट कौन है? Adrienne Rich. Aunt Jennifer's tigers के जो पोएट है उनका नाम है Adrienne Rich. Okay, so now we are starting our summary. पहला स्टैंजा हमारा है Aunt Jennifer's tigers prance across a screen, bright topaz denizens of a world of green, they do not fear the man beneath the beneath the tree, they pace in sleek chivalric certainty. Okay, so अब इस स्टैंजा के थ्रू पोएट हमें क्या कहना चाहते हैं एक बार हम ध्यान से देखते हैं। सो, पहले लाइन में पोएट कह रहे हैं कि आंट जेनिफर्स के जो टाइगर है, आंट जेनिफर के जो टाइगर्स हैं, तो यहाँ पे सीन कुछ इस तरीके का है कि आंट जेनिफर जो है वो अपने चेयर में बैठी है एंड वो कपड़े के ऊपर बुनाई करके पेंटिंग बना रही है। आपने देखा होगा कि थाली में एक कपड़ा लगा के सुई धागा के थ्रू उसमें पेंटिंग बनाई जाती है, कलरफुल धागे उसमें यूज किए जाते हैं एंड उसे निटिंग की जाती है। सो, वही चीज आंट जेनिफर कर रही है एंड वहां पे यहाँ पे वो क्या चीज ड्रॉ कर रही है, आंट जेनिफर यहाँ पे टाइगर्स ड्रॉ कर रही है। अब यहाँ पे ये बताते हैं कि उनके जो टाइगर है, प्रेंस मींस मूव कर रहे हैं अक्रॉस द स्क्रीन, जिस स्क्रीन पे वो, वो अपना ड्राइंग बना रही है उसमें उनके टाइगर जो है वो मूव कर रहे हैं या रन कर रहे हैं। क्लियर? अब हम आते हैं अपनी सेकेंड लाइन पे, bright topaz denizens of a world of green. अब ब्राइट टोपैज मींस यहाँ पे उनके कलर के बारे में बताया गया है कि कौन सा कलर आंट जेनिफर जो है वो यहाँ पे उनके लिए यूज की है। ओके, सो अब कलर उनका क्या है, जेवल लाइक कलर है, मींस जैसा टाइगर का कलर हमने देखा है like something like golden colour and yellow colour के अराउंड, सो उस टाइप का कलर उन टाइगर्स का है। एंड then denizens means क्या होता है, रहने वाले। डेनिजन्स मीन्स क्या होता है, वहां के रहने वाले, वहां के नेटिव प्लेस के सिटीजन uh, जैसे होता है उसी तरीके से denizens means den. And then of a world of green. अब वर्ल्ड ऑफ ग्रीन से यहां क्या मतलब है, वर्ल्ड ऑफ ग्रीन से यहां मतलब है फॉरेस्ट और we can say jungle. Forest, world of green से उनका मतलब है फॉरेस्ट या फिर जंगल। ओके, नेक्स्ट लाइन में पोएट कहते हैं they do they do not fear the man beneath the tree. अब यहाँ पे हमें सीन समझना है कि आंट जेनिफर जो पेंटिंग बना रही है या जो ड्राइंग बना रही है उस कपड़े पे, उसमें टाइगर रन कर रहे हैं, टाइगर मूव कर रहे हैं एंड उनके साइड में एक पेड़ है, एक ट्री है जिसके नीचे एक आदमी खड़ा है एंड वो जो टाइगर से वो उस आदमी से नहीं डर रहे हैं, ये हमारे थर्ड लाइन से हमें पता चलता है। एंड then जो लास्ट लाइन है वो क्या कहता है, they pace in sleek chivalric certainty, means वो तेजी से क्या है दौड़ते हुए जा रहे हैं। अब ये तो आंट जेनिफर के पेंटिंग का सीन है, बट यहाँ पे हमें ये भी समझना है कि इन सब चीजों से हमें क्या पता चलता है। तो हम आंट जेनिफर की हिस्ट्री के बारे में जान जा, जान लेते हैं, थोड़ा सा उनके कैरेक्टर के बारे में जान लेते हैं। तो आंट जेनिफर जो है वो यहाँ पे एक वर्ड यूज हुआ है पैट्रियार्कियल।
सो पैट्रियार्की हमने जब, अ, नाइन्थ एंड टेंथ में हिस्ट्री पढ़ा तब हमने पैट्रियार्की वर्ड कई बार यूज किया है। सो पैट्रियार्की मीन्स क्या होता है, जहां पे मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी हो, मीन्स मेल को जहां पे महत्व दिया जाता हो उसे पैट्रियार्की कहा जाता है। तो यहाँ पे आंट जेनिफर जो है वो पैट्रियार्कियल सोसाइटी के, अ, रूल्स एंड रेगुलेशंस के बर्डन में दबी हुई है, मीन्स वो फ्री नहीं है, उनको आ-, उनके पास आजादी नहीं है, वो पैट्रियार्कल सोसाइटी के बर्डन में दबी हुई है। बट यहाँ पे आंट जेनिफर के जो टाइगर्स हैं जो कि काफी कॉन्फिडेंट है, काफी ब्रेव है, फ्रीडम के साथ बहुत ही अच्छे तरीके से वो मूव कर रहे हैं, ये बताता है आंट जेनिफर के डिजायर को। किस डिजायर को? आंट जेनिफर की चाहत को, आजादी की। आंट जेनिफर को आजादी चाहिए, उन्हें भी, उन्हें भी कॉन्फिडेंस चाहिए, उन्हें भी अपने डर को खत्म करके बिना किसी डर के साथ अपनी जिंदगी को जीना है। तो यहाँ पे इस तरीके से आंट जेनिफर अपने अंदर की इच्छा को, अपने अंदर के डिजायर्स को पेंटिंग के थ्रू रिप्रेजेंट कर रही है। अब यहाँ पे एक चीज हमें ये नोटिस करनी है कि आंट जेनिफर के जो टाइगर्स है वो आंट जेनिफर की खुद की पर्सनैलिटी के जस्ट कॉन्ट्रास्ट में, मीन जस्ट अपोजिट है। आंट जेनिफर के पास फ्रीडम नहीं है, वो डरी हुई है, वो बर्डन में है। एंड जो टाइगर्स हैं उनके पास पूरी तरीके से फ्रीडम है, वो फुल्ली कॉन्फिडेंट है एंड वो बिल्कुल भी डरे हुए नहीं है। तो ये चीज हमें इस फर्स्ट स्टेंजा से पता चलती है। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेंजा पे। यहाँ पे पोएट कहते हैं Aunt Jennifer's fingers fluttering through her wool find even the ivory needle hard to pull, the massive weight of uncle's wedding band sits heavily upon Aunt Jennifer's hand. अब ये स्टैंजा हमें आंट जेनिफर के बर्डन के बारे में बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करता है। सो फर्स्ट लाइन हम पढ़ते हैं, आंट जेनिफर की जो उंगलियां हैं वो फ्लटर कर रही है उनके वुल के थ्रू। वुल मीन्स जैसा मैंने आपको बताया कि आंट जेनिफर क्या कर रही है, कपड़े पे पेंटिंग बना रही है, तो उसमें वो आइवरी नीडल यूज कर रही है एंड उसके पीछे वुल है, मीन्स ऊन लगा है। अब उसमें उनकी उंगलियां जो है वो मूव कर रही है एंड उनके जो फिंगर्स हैं वो ivory needle, ivory needles means क्या होता है, अ, जो निटिंग के लिए जो हम निडल यूज करते हैं, बड़ी सी आपने देखी होगी जिसमें वुल लगाया जा सकता है, उसे आइवरी नीडल कहा जाता है। साइज थोड़ा बड़ा होता है, आप में से कई लोगों ने बहुत बार देखा भी होगा। सो आइवरी नीडल जो है हार्ड टू पुल मीन्स उनके, अ, आंट जेनिफर जो है वो काफी बूढ़ी है एंड वो इतनी कमजोर हो चुकी कि वो जो आइवरी नीडल है उसे भी उन्हें मूव करने में मुश्किल हो रही है, उनके फिंगर्स उसे भी मूव नहीं कर पा रहे हैं। अब नेक्स्ट लाइन में पोएट कहते हैं the massive weight of uncle's wedding band. अब वेडिंग बैंड से यहां मतलब है वेडिंग रिंग का, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आ, आंट जेनिफर के उंगली में जो अंगूठी है वो बहुत भारी है जिसकी वजह से उनके हाथ कांप रहे हैं। यहाँ पे वेडिंग बैंड का वेट मतलब हुआ कि जो आंट, आंट जेनिफर की मैरिज के बाद उनके ऊपर जो बर्डन आए, आंट जेनिफर ने जब मैरिज किया एंड उसके बाद जो उनके ऊपर बर्डन आए वो उन पे बहुत हैवी हो चुके हैं।
वो उन बर्डन के तले इतना दब चुकी है कि उनके हाथ जो है वो ठीक से मूव नहीं हो पा रहे, वो बहुत कमजोर हो चुकी है। एंड वही चीज यहाँ पे लिखते हैं, sits heavily upon Aunt Jennifer's hand. तो यहाँ पे वेडिंग रिंग का मतलब है मैरिज के बाद जो बंधन, जो रूल्स एंड रेगुलेशंस जो आंट जेनिफर के ऊपर आए, एंड मैरिज के बाद जो बर्डन उनके ऊपर आया जिसका वेट इतना ज्यादा था कि वो फ्रीडम नहीं है अब उनके पास। ये चीज इस स्टेंजा से पोएट जो है वो हमें समझाना चाहते हैं। तो पैट्रियार्कियल सोसाइटी के बारे में यहाँ दिया गया है। अब देखिए यहाँ पे एक चीज मैं आपको बता देता हूँ, इस, इस स्टेंजा पे जो पहले हमने स्टेंजा देखा उसमें प्रॉपर एक वर्ड यूज किया गया यहाँ पे, मैन बीनीथ the tree. यहाँ पे फीमेल या वुमन या फिर किसी ह्यूमन के बारे में नहीं लिखा गया, प्रॉपर यहाँ पे लिखा गया मैन, क्योंकि ये स्टोरी रिलेटेड है पैट्रियार्कियल सोसाइटी में मैरिज के बाद वुमेन्स में जो बर्डन आ जाते हैं, मीन्स, अ, ऐसी सोसाइटी जहाँ मेल डोमिनेशन हो वहाँ शादी के बाद औरतों में जो बर्डन आते हैं उसके बारे में इस पोएम में एक्सप्लेन किया गया है। अब हम अपने लास्ट स्टेंजा पे देखते हैं जो इस स्टोरी का कंक्लूज, जो इस पोएम का कंक्लूजन है। एक बार इसे हम रीड करते हैं। When aunt is dead, her terrified hands will lie, still ringed with ordeal she was mastered by. The tigers in the panel that she made will go on prancing, proud and unafraid. अब हम फिर से एक बार लाइन टू लाइन इस स्टेंजा को रीड करते हैं एंड उसे अच्छे से समझेंगे। अब यहाँ पे पोएट कहते हैं कि जब आंट जेनिफर की डेथ हो जाएगी तब उनके जो टेरिफाइड हैंड्स है, मीन्स उनके जो डरे हुए हाथ है, वो क्या करेंगे, वो झूठ बोलेंगे। किस तरीके से झूठ बोलेंगे? स्टिल रिंग्ड विथ ऑर्डियल्स। अब यहाँ पे ऑर्डियल्स मीन्स होता है unpleasant and prolonged practice. Okay, so ordeals यहाँ जो हमारे पोएट है उनका कहना है अनप्लीजेंट एंड प्रोलॉन्ग्ड प्रैक्टिस। इसका मतलब क्या हुआ, कोई सा भी अनप्लीजेंट प्रैक्टिस जो कि बहुत दिन से चला आ रहा हो उसे हम ऑर्डियल्स कहते हैं। तो यहाँ पे जो पोएट है वो कहते हैं कि, अ, उनके जो हाथ है, जो उनके डरे हुए हाथ है, उनके डेथ के बाद भी वो झूठ बोलेंगे, वो अपना सच्चाई नहीं बताएँगे कि हम डरे हुए हैं। एंड उसके बाद भी जो उनके, अ, फिंगर जो हैं उनमें वो अंगूठी रहेगी। किस चीज की अंगूठी? उन ऑर्डियल्स की अंगूठी जिससे वो पहले मास्टर की जाती थी। मींस उनके ऊपर जो बर्डन थे, उनके ऊपर जो रूल्स एंड रेगुलेशन थे, वो उनके डेथ के बाद भी उनके हाथों में वो रहेंगे। बट यहाँ पे जो चेंज आता है वो ये है, जो टाइगर्स आंट जेनिफर ने पेंट किए हैं वो उसी तरीके से कॉन्फिडेंस के साथ, उसी तरीके की आजादी के साथ बिना डरे हुए मूव करते रहेंगे। एंड, अ, यहाँ पे जो हमारा पोयम है वो एंड हो जाता है। तो ये पोयम ये दर्शाता है कि आंट जेनिफर, आंट जेनिफर के थ्रू हमें पता चलता है कि जो वुमन है हमारे सोसाइटी में वो किस तरीके से मैरिज के बोझ के अंदर दबी हुई है एंड उन्हें भी फ्रीडम चाहिए। एंड उसी फ्रीडम को यहाँ पे टाइगर से रिप्रेजेंट किया गया। एंड ये जो टाइगर है वो आंट जेनिफर के अपने खुद की पर्सनैलिटी से जस्ट अलग है, क्योंकि आंट जेनिफर डरी हुई है, लेस कॉन्फिडेंट है एंड उनके पास फ्रीडम नहीं है। बट ये जो टाइगर्स उनके पास पूरी तरीके का फ्रीडम एंड कॉन्फिडेंस है। एंड यहाँ पे हमारा जो पोएम है वो एंड हो जाता है। क्लियर?
सो एक बार हम लाइन से फिर से देख लेते हैं कि पोएट इस पोएम में हमसे क्या बताना चाहते हैं। Okay, so Aunt Jennifer's Tigers by Adrienne Rich. So यहाँ पे ये कहते हैं आंट जेनिफर के टाइगर जो है वो, अ, स्क्रीन पे मूव कर रहे हैं एंड वो बिना डरे हुए मूव कर रहे हैं। जो पेड़ के नीचे जो आदमी खड़ा है उससे भी वो नहीं डर रहे हैं। लेकिन, अ, जो टाइगर्स है वो, अ, ये चीज हमें फर्स्ट स्टैंजा से पता चलती है। सेकंड स्टैंजा में जो पोएट है वो कहते हैं कि आंट जेनिफर जो है वो अपने, अ, मैरिज के थ्रू बले तले दबी, दबी हुई है, इतना कमजोर हो चुकी है कि उनके जो उंगलियां हैं वो आइवरी नीडल को भी मूव नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ पे मैरिज के बर्डन को वेडिंग रिंग से कंपेयर किया गया है। एंड then जो लास्ट स्टेंजा है उसमें ये बताते हैं कि उनके डेथ के बाद भी उनका जो मैरिज का जो ऑर्डियल्स है वो उनके साथ रहेंगे, बट जो उनके टाइगर्स है वो इसी तरीके से फ्रीडम के साथ, कॉन्फिडेंस के साथ मूव करते रहेंगे। एंड ये जो हमारी पोएम है वो यहाँ पे एंड हो जाती है। अब हम इसके कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं जिससे कि हमारी प्रैक्टिस जो है वो अच्छे से हो जाए। Okay, so our first question is how do denizens chivalric add to our understanding of the tiger's attitude? तो डेनिजन्स का मतलब तो मैंने आपको बता दिया है। डेनिजन्स का मतलब क्या होता है? Residents of a particular place. But chivalric meaning मतलब क्या होता है? काइवैलरिक का मतलब होता है फियरलेस। अब यहाँ पे हमें क्या पता चलता है कि जो टाइगर्स हैं वो किसी पर्टिकुलर प्लेस के रहने वाले हैं, एंड जब हम अपने लोकल एरिया में रहते हैं तब हमारे अंदर बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस रहता है। एंड काइवैलरिक मींस फियरलेस। तो ये दो वर्ड्स से हमें टाइगर के बारे में क्या पता चलता है कि जो टाइगर है वो उस जंगल के लोकल रहने वाले हैं, वो उस टेरिटरी के ओनर हैं, वो टेरिटरी उनकी है, इसीलिए वो किसी और से नहीं डर रहे एंड इसीलिए वो काइवैलरिक है, फियरलेस है। एंड ये चीज हमें उन टाइगर्स के बारे में पता चलती है। Forward to our next question, why do you think Aunt Jennifer's hands are fluttering through her wool in the second stanza? Why is she finding the needle so hard to pull? अब यहाँ पे क्या कहा गया, का, क्या कहा गया है कि उनके जो उंगलियां हैं वो वुल के थ्रू फ्लटर क्यों कर रही है एंड वो उसे पुल करने के लिए क्यों हार्ड मार पा रही है। अब मैंने आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया कि किस तरीके से वेडिंग रिंग का जो बोझ है वो उनके ऊपर है एंड इसीलिए उनके हाथ जो है वो कांप रहे हैं। तो ये वाला क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है क्योंकि इसमें हमें वही एक्सप्लेन करना है कि किस तरीके से मैरिज का जो बर्डन है वो आंट जेनिफर के ऊपर है एंड इसीलिए वो ये जो है, उनके उंगलियां जो है वो फ्लटर कर रही हैं एंड आइवरी नीडल उनके लिए, अ, पुल करना हार्ड हो गया है। तो इसका आंसर आपको खुद से देना है, ये आपके लिए होमवर्क है एंड इसका मुझे कमेंट पे रिप्लाई जरूर चाहिए। नेक्स्ट, अगर आपको पोएम की समरी से रिलेटेड कुछ भी डाउट है तो उसको भी आप कमेंट कर सकते हैं, आपको टाइम टू टाइम रिप्लाई हम कर देंगे। Next question, what is suggested by the image massive weight of uncle's wedding band? अब यहाँ पे फिर से सेम क्वेश्चन हो गया एंड ये भी आपके लिए क्या है, होमवर्क है। ये दोनों क्वेश्चन ऑलमोस्ट सेम है, ऑलमोस्ट नहीं क्लियरली सेम है। जो चीज मैं हर बार आपको बताता हूं वही आज फिर से बोल रहा हूं, क्वेश्चंस अलग होंगे, आंसर सेम ही रहेंगे। Okay, next question, what are the ordeals Aunt Jennifer is surrounded by? Why is it, uh, why is it significant that the poet uses the word ringed? What are meaning of the word ringed in the poem? अब यहाँ पे देखिए फिर से एक तरीके से सेम क्वेश्चन है। क्यों सेम क्वेश्चन है? क्योंकि यहाँ पे हमें बताना है किस ऑर्डियल से आंट जेनिफर सराउंडेड, सराउंडेड है। तो वो कौन से ऑर्डियल से सराउंडेड है? Marriage burden Okay, so patriarchal society में जो मैरिज बर्डन होता है वो ऑर्डियल से आंट जेनिफर के। अब यहाँ पे क्या, क्या कहा गया है, रिंग्ड से क्यों, क्यों कहा गया, रिंग क्यों कहा गया, क्योंकि उस रूल्स एंड रेगुलेशन से वो बंधी हुई है, वो अपने मैरिज को तोड़ के नहीं भाग सकती। एंड then पूछा गया है कि रिंग्ड का यहाँ पे क्या मीनिंग है। अब रिंग का यहाँ पे कई मीनिंग है। पहला मीनिंग है यहाँ पे मैरिज, सेकंड चीज यहाँ पे है अनफ्रीडम, मतलब फ्रीडम नहीं होना, clear. And third thing rules and regulations. So यहाँ पे रिंग्ड के कई सारे मीनिंग्स है। तो ये हमारे इस क्वेश्चन का जो है वो आंसर इस तरीके से बन जाता है। तो ये दोनों आपके लिए होमवर्क है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चंस पे। Okay, so next question sir, देखिए ये जो पोएम है हमारा वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई बार इससे क्वेश्चन जो है वो रिपीट हो चुके हैं। Why does Aunt Jennifer create animals that are so different from her own character? अब यहाँ पे पूछा गया कि आंट जेनिफर इतने डिफरेंट कैरेक्टर्स क्यों बनाई जो कि उनके खुद के कैरेक्टर से काफी डिफरेंट है। तो ये क्या था, ये इनके इंटरनल डिजायर, इंटरनल डिजायर को क्या कर रहे हैं, ये शो कर रहे हैं। तो उन्होंने ऐसा क्यों बनाया, क्योंकि इससे हमें पता चलता है कि आंट जेनिफर जो है वो क्या चाहती है, वो फ्रीडम चाहती, वो आजाद होना चाहती। तो उनके अंदर जो फ्रीडम की, जो कॉन्फिडेंस की जो इच्छा है, उसे वो इन कैरेक्टर, इन एनिमल्स के थ्रू, इन एनिमल्स को क्रिएट करके वो हमें रिप्रेजेंट कर रही है। इसलिए वो अपने कैरेक्टर की जस्ट अपोजिट जो एनिमल्स हैं उन्हें बना रही है। एंड सेकंड हम ये लिख सकते हैं कि आंट जेनिफर इनके थ्रू, अ, अपने अंदर की जो दमित इच्छा है, जो दबी हुई इच्छा है, उसे इनके थ्रू वो रिकवर कर रही, कवर कर रही है या उन्हें फिल, फुलफिल कर रही है। Next question, interpret the symbols found in this poem. अब हमें इस पोएम में कौन-कौन से सिंबल्स मिले हैं उससे इंटरप्रेट करना है। तो अब क्या-क्या सिंबल्स हमें मिले हैं ये मैं आपको यहाँ पे अच्छे से एक बार एक्सप्लेन कर देता हूं। सो यहाँ पे हमें जो सिंबल्स मिले हैं वो क्या-क्या है। पहला है रिंग। रिंग यहाँ पे क्या है, मैरिज का rules and regulation. Second thing हमें मिला है टाइगर। तो टाइगर्स यहाँ पे क्या है, आंट जेनिफर की desire, desire to be free. And जो नेक्स्ट हमें यहाँ पे पता चला है, रिंग हो गया, टाइगर हो गया। नेक्स्ट सिंबल हमें यहाँ मिला था, uh, heavy weight, weight of, uh, ring. तो यहाँ पे वेट से क्या मतलब है, बर्डन। तो इस तरीके से कई सारे हमें सिंबल्स मिले, बट जो मेन थ्री सिंबल्स हमें यहाँ से मिले वो ये तीन सिंबल्स थे। हम अगर पोएम को फिर से देखेंगे तो हमें और भी सिंबल्स मिलेंगे, बट सबके मीनिंग इन्हीं से रिलेटेड है। तो इस तरीके से हमें कुछ सिंबल्स ढूंढने हैं एंड, uh, तीन सिंबल्स मैंने यहाँ आपको बताए। आपको और कोई सिंबल्स पता है तो वो आप आंसर, uh, कमेंट बॉक्स में, uh, लिख सकते हैं अगर आपको कोई सा भी सिंबल्स पता है तो। Okay, so our next question, describe the tigers created by Aunt Jennifer. अब आंट जेनिफर के जो टाइगर्स थे वो क्या थे, प्रेंसली मूव कर रहे थे, प्रेंस कर रहे थे, अ, किसमें, अ, उनके स्क्रीन में। सेकंड थिंग जो था वो थे, वो फियरलेस थे।
फियरलेस से मतलब वो क्या थे? कॉन्फिडेंट थे। एंड वो कॉन्फिडेंट थे तो वो क्या थे? फ्री थे, फ्रीडम था उनके पास। एंड नेक्स्ट चीज जो है वो क्या थे? एग्रेसिव थे, वो डेनिजन्स थे, काइवैलरिक लिख सकते हैं, वो जो वर्ड यूज किए हैं पोएट ने वो हम यूज कर सकते हैं, काइवैलरिक एंड डेनिजन्स। सो ये सारे जो क्वालिटीज हैं वो हमें पता चलते हैं आंट जेनिफर के टाइगर के बारे में। Clear? Okay, forward to our next question. How are Aunt Jennifer tiger different from her? तो ये क्वेश्चन क्या है? रिपीट है। क्लियर? जस्ट यहाँ पे हमने uh, ये जो क्वेश्चन हमने आंसर किया सेम टू सेम ये वो uh, इस क्वेश्चन का भी आंसर वही होगा। अब यहाँ पे क्या है, how did Aunt Jennifer face the ordeals in her life? तो ऑर्डियल्स के बारे में बहुत अच्छे से मैंने आपको अभी एक्सप्लेन किया है, तो ये क्वेश्चन भी आपके लिए क्या है, होमवर्क है। तो यहाँ पे आपको आज के दो क्वेश्चंस मिल गए होमवर्क के लिए। क्लियर? सो इसका आंसर मुझे कमेंट में जरूर चाहिए। Okay, next question, what picture of male chauvinism. अब ये आपको याद होगा चॉविनिज्म, चॉविनिज्म का मतलब मैंने आपको हमारे इस, जब हमने इंग्लिश का सिलेबस स्टार्ट किया था तो फर्स्ट चैप्टर में ही मैंने आपको बताया था चॉविनिज्म मतलब क्या होता है। तो अगर आपने अच्छे से पढ़ाई की है तो आपको चॉविनिज्म मतलब पता होना चाहिए। तो इसका आंसर मुझे कमेंट पे चाहिए, गूगल में सर्च मत करना, अगर आपको पता है तो आप कमेंट कर सकते हैं, या तो उस वीडियो में आप फिर से जाइए, वहां आपको इसका मतलब पता चल जाएगा। Clear? What picture of male chauvinism do we find in the poem Aunt Jennifer's Tigers? तो अब मेल चॉविनिज्म के क्या-क्या पिक्चर हमें पता चलते हैं? एक तो मैरिज का बर्डन, सेकंड थिंग हमें पता चलता है lack of freedom due to male chauvinism, and जो डिजायर्स है वो फुलफिल नहीं होते। ओके, जो भी हो, आ, जो भी फुल डिजायर्स है फीमेल्स के एंड मैरिज का जो बर्डन होता है एंड लैक ऑफ फ्रीडम होता है, ये सारी चीजें जो है वो मेल चॉविनिज्म का यहाँ पे पिक्चर हमें पता चलता है। नेक्स्ट है explain the stark difference in the death of Aunt Jennifer and the tigers prancing. अब ये जो है हमने लास्ट लाइन पे पढ़ा, तो आंट जेनिफर के डेथ का और टाइगर के प्रेंसिंग का हमें क्या बताना है यहाँ पे, स्टार्क डिफरेंस बताना है, उसमें अंतर क्या है। सो आंट जेनिफर का जब डेथ होगा तब उनके हाथ में वो बर्डन जरूर होगा, वो वेडिंग रिंग जरूर होगी एंड वो तब भी उन ऑर्डियल्स के थ्रू बंधी हुई रहेगी। बट जो टाइगर से वो प्रेंस करते रहेंगे किस तरीके से, पूरे कॉन्फिडेंस के साथ, पूरे फ्रीडम के साथ, बिना किसी ऑर्डियल्स के, बिना किसी बर्डन के। एंड यही जो बेसिक डिफरेंस है वो इन दोनों के बीच में है। एंड यहाँ पे हमारा जो पोएम है वो with question and answer complete हो जाता है। सो, बहुत ही अच्छा ये पोएम था, ये हमें बताता है जो हमारा मेल चॉविनिज्म यहाँ प्रेजेंट है पैट्रियार्कल सोसाइटी में, जो मैरिज का बर्डन है वुमेन्स के ऊपर, उससे हमें ये, अ, मिलवाता है, हमें इसके बारे में पता चलती है। And exam point of view से भी बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो अब मुझे ऐसा लगता है कि आपको इस चैप्टर से रिलेटेड शायद ही कोई डाउट बचा होगा। एंड अगर आपको इस चैप्टर से रिलेटेड कोई डाउट बचा है तो कमेंट बॉक्स से रिप्लाई आपको तुरंत मिलेगा। क्लियर? आप पिछले वीडियोस भी देख सकते हैं, सारे कमेंट्स के रिप्लाई मिले, तो इसका भी आपको ऑब्वियस है कि मिलेगा ही। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। अब हम यहाँ पे हमारा पोएट्री सेक्शन एंड हमारी इंग्लिश की जो फर्स्ट बुक है, जो मेन कोर्स बुक है, वो कंप्लीट हो गई। अब हम स्टार्ट करेंगे सप्लीमेंट्री रीडर। तो सप्लीमेंट्री रीडर की वीडियो भी प्रिपेयर हो चुके हैं, कुछ दिन में आपको वो मिल जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, thank you, take care, जय हिंद।